Hello friends, welcome again. और इस फिन टॉक के नए वीडियो के अंदर आप लोगों का स्वागत है। आप देख रहे हैं पांच वीडियो की ऐसी सीरीज जहां पर हम लोग कवर करने वाले हैं sole proprietorship, partnership, liability, private company and public company. तो, तो, अ, limited liability partnership क्या होती है? देखिए, आप वर्ड में थोड़ा सा एक बार अगर उसको पकड़ने की कोशिश करेंगे, limited liability partnership, तो partnership जब भी दिमाग में हमारे वर्ड आता है तो उसका मतलब यही होता है कि partnership में लाइबिलिटीज अनलिमिटेड होती है। तो मेरा वीडियो एक बनाया हुआ है जिसपे partnership के बारे में कंप्लीट डिटेल दी हुई है मैंने, और इस वीडियो के उस डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दिया हुआ है। अगर पहले वाला वीडियो नहीं देखा है आप लोगों ने तो वो वीडियो देख लीजिए जहाँ पर partnership के बारे में आपको कुछ पता लगेगा। तो partnership में क्या होता था, जो पार्टनर्स होते थे उनकी जो लाइबिलिटी होती थी वो अनलिमिटेड होती थी to the extent of their personal assets also. तो इसको ओवरकम करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, 2008 में एक एक्ट पारित किया जिसका नाम था limited liability partnership 2008 में। और ये, अ, जो इफेक्ट में आया वो 2009 से आया, अप्रैल फर्स्ट 2009 से। तो इसमें कुछ लिमिटेशंस थी, अ, partnership के अंदर जिसको ओवरकम किया है LLP के अंदर। तो देखते हैं किस तरीके से किया है इसको। ये एक हाइब्रिड फॉर्म है कंपनी और partnership का। इसमें कुछ, अ, पॉइंट्स जो हैं वो partnership से मिलते हैं, लिए हुए हैं, और कुछ पॉइंट्स जो हैं वो कंपनी से लिए हुए हैं, और दोनों को मिला के एक अच्छे से एक partnership, limited liability partnership बनाई है। तो बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है आज का ये वीडियो, आप देखिए इसको एंड तक कि limited liability partnership के अंदर जो रजिस्ट्रेशन होता है वो आरओसी से होता है। अनलाइक partnership में जहां पर जो रजिस्ट्रेशन होता है वो रजिस्ट्रार ऑफ एश्योरेंस से होता था। तो ये एक लीगल एंटिटी बन जाती है यहाँ पर, partnership लीगल एंटिटी नहीं थी, तो limited liability partnership एक लीगल एंटिटी बन जाती है यहाँ पर। और देखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट कि partnership में हमारे पास परपेचुअल सक्सेशन का फंडा नहीं था। मतलब मैंने आपको ये बता रखा है परपेचुअल सक्सेशन क्या होता है उस वीडियो के अंदर, और partnership में, अ, वो फंडा नहीं था, तो यहाँ पर limited liability partnership जो है वो परपेचुअल सक्सेशन पे काम करती है, यानी कि एक पार्टनर के जाने से, उसकी डेथ होने से या डिसॉल्व होने से यहाँ पर LLP को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ा डीमेरिट था partnership का जो ओवरकम किया है LLP के अंदर। तो लाइबिलिटीज जो थी वो अब लिमिटेड हो गई है up to the share in the capital, और partnership में इस, इस तरीके का कोई फंडा नहीं था। partnership में जो लाइबिलिटीज थी वो पर्सनल एसेट पे भी चले जाती थी, और not liable, uh, for other partner misdeed. तो, uh, LLP के अंदर क्या होगा कि कोई अगर पार्टनर मिसडीड करता है, गलत काम करता है, तो उसके लिए, uh, जो दूसरे पार्टनर से वो लाइबल नहीं होंगे। partnership के अंदर इस तरीके का चीज़ नहीं थी। और no ceiling in number of partners, unlike in partnership can only has 20 partners. तो ये एक बहुत बड़ा उसमें वो था, अ, अ, लिमिटेशन थी कि वहाँ पर 20 ही पार्टनर हो सकते थे, और यहाँ पर LLP पे कोई लिमिट नहीं है, मतलब नो अपर लिमिट। और इसके जो अकाउंट्स है वो हैव टू बी पब्लिश्ड और audited with ROC, register of company से इसके अकाउंट्स को ऑडिट करना पड़ेगा और उनको पब्लिश करना पड़ेगा, जबकि partnership के अंदर इस तरीके की जरूरत नहीं पड़ती थी। तो आप देख रहे हैं किस तरीके से कंपनी से कुछ पॉइंट इसमें लिए हुए हैं और किस तरीके से पार्टनर्स के पॉइंट इसमें partnership से लिए गए हैं। तो एक हाइब्रिड फॉर्म बना दिया इन लोगों ने, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। बहुत कम लोग LLP के बारे में जानते हैं मार्केट के अंदर। तो आई होप कि अगर आपको कभी LLP ओपन करना है या इस तरीके की partnership बनानी है तो बहुत हेल्पफुल है। और देखिए हम लोगों ने डायग्रामेटिकली इसको समझने की कोशिश की है एंड में कि देखिए partnership से इसने पार्टनर्स का एक फंडा लिया है और अगर हम एक कंपनी खोल लेता तो मुझे डायरेक्टर्स की रिक्वायरमेंट होती है, बट LLP के अंदर डायरेक्टर की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो कंपनी से इसने क्या लिया, लिमिटेड लाइबिलिटीज को ले लिया, परपेचुअल सक्सेशन को ले लिया और रजिस्ट्रेशन विद आरओसी से ले, आरओसी का ले लिया। तो कंपनी से इसने क्या चीज़ ली और partnership से इसने क्या चीज़ ली वो मैंने डायग्रामेटिकली समझा दिया है इसके अंदर। तो आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा खासा पसंद आया होगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि किस तरीके का आपको ये वीडियो लगा। और आने वाले वीडियो के अंदर हम लोग और भी कंपनीज के बारे में जानने वाले हैं, पब्लिक कंपनी, प्राइवेट कंपनी के बारे में जानने वाले हैं। तो सबसे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस को एंजॉय कर सकें। Thank you friends, good bye.